हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। अभी हाल ही में डीजीटी की तरफ से इसकी ऑफिशियल जो ट्विटर है वहां पर आपको एक ट्वीट किया हुआ नज़र आ रहा होगा, जो कि ये मैं आपको दिखा रहा हूं आज की डेट में, जो कि तीन घंटा पहले यहां पे ट्वीट किया गया कि 11 जुलाई 2022 को भारत के युवाओं को बेहतर रोजगार और ऑन the job training की सुविधा प्रदान करने के उद्देश्य से स्किल इंडिया द्वारा देश भर में प्रधानमंत्री नेशनल अप्रेंटिसशिप मेला आयोजित किया जा रहा है, जिसका पंजीकरण यदि आप करना चाहते हैं तो D G T G O V dot in apprenticeship mela 2022 के तहत आप इसमें registration कर पाएंगे। आज की इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी देने वाले हैं कि आप कैसे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे registration कर पाएंगे, जिसका पूरा यहां पर आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी देने वाले हैं। ये आपका जो निकल के आ रहे प्रधानमंत्री नेशनल अप्रेंटिसशिप मेला के तहत यहाँ पर जानकारी निकल के आ रही। यदि योग्यता की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पाँचवीं, बारहवीं और स्किल ट्रेड सर्टिफिकेट आपके पास है, मतलब कि यदि आप आईटीआई या डिप्लोमा धारक हैं या ग्रेजुएट हैं तो आप इसमें भाग ले पाएंगे, जो कि 11 जुलाई 2022 को ये लगने वाला है। वैसे मैं आपको बता दूं साथियों, जब आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे तो आपको बहुत सारे रोजगार मेले के बारे में जानकारी दी गई है, जैसे कि 11 को भी लग रहा है और यहाँ पर आपको जो देखने को मिल जाता है 18 को भी देखने को मिल जाता है, तो और बिहार यहाँ पर आपको 25 को भी देखने को मिल जाता है, एमपी में आपको 20 से 22 आपको देखने को मिल जाता है। तो हर एक राज्यों के लिए अलग-अलग यहाँ पर डेट रखी गई, लेकिन जो 11 तारीख को ये सभी राज्यों में लगने वाला है, जो कि ट्विटर के माध्यम से यदि बात किया जाए तो। तो आप इस पर आकर registration कैसे कर पाएंगे, इसका Link मैं आपको दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और यहाँ पर जैसे आप ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर एक थ्री डॉट का आइकन दिख रहा होगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक आपको होम और दूसरा registration और यहाँ पर लॉगिन। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर registration वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है कैंडिडेट registration, उसके बाद इंस्टॉलमेंट registration और यहाँ पर ग्रीवेंस फॉर्म। तो देखिए आपको करना है कि registration करना है, तो registration के लिए सबसे पहले वाले आपको यहाँ पर आइकन पे क्लिक कर देना है कैंडिडेट registration पे। जैसे ही साथियों आप कैंडिडेट registration पे क्लिक करते हैं तो देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें लिखा गया है यहाँ पर नाम, तो आपको अपना नाम फिल करना है, जो भी आपका नाम होगा यहाँ पर कैपिटल में लिखिएगा। नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि already registered and apprenticeship portal, मतलब कि आप पहले से registration कर चुके हैं अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल पोर्टल पे। तो यदि आप पहले से किए होंगे तो यस कीजिएगा, यदि आप पहले से नहीं किए होंगे तो नो आप इस तरह छोड़ दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर फादर मदर और यहाँ पर सपोज नेम, तो जो भी आपके पिताजी का नाम है आप यहाँ पर लिखिएगा या अपने माताजी का नाम यहाँ पर लिखिएगा और उनसे क्या रिलेशन है आपका। यदि आप पिताजी का लिखते हैं तो यहाँ पर फादर यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा और मदर यहाँ पर लिख रहे हैं तो यहाँ पर आप यहाँ पर या आप अपने माता जी का नाम लिख रहे हैं तो यहाँ पर आप मदर सेलेक्ट कर लीजिएगा। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो कि यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपको सही से लिखना है। पहले आपका डे होगा, उसके बाद मंथ होगा या ईयरली होगा। तो यहाँ से आप क्या कीजिएगा, आपको एक कैलेंडर वाला ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली कैलेंडर पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर एक ऑफिशियल कैलेंडर टाइप का शो करेगा, जिसमें आप आसानी से सेलेक्ट कर पाएंगे। नीचे आएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है, आप कौन सा जेंडर, जैसे कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखिए तो यहाँ पर मेल फीमेल और यहाँ पर ट्रांसजेंडर देखने को मिल जाता है। तो आप मेल होंगे तो मेल पे क्लिक कीजिएगा, फीमेल होंगे तो फीमेल पे। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर, उसके बाद alternate mobile number, email ID. अब यहाँ पर देखिए ध्यान देने वाली बात यही है, यहाँ पर जो आप मोबाइल नंबर फिल करेंगे वो आपका एक्टिव होना चाहिए। और दूसरी बात ईमेल आईडी, ईमेल आईडी के आपको ज़रूरत पड़ेगी तो जो भी आप ईमेल आईडी यहाँ पर फिल करेंगे बिल्कुल सही होना चाहिए, क्योंकि उस पर आपका ईमेल आईडी पे मैसेज भी जाएगा। उसके बाद आपको दोबारा इसी ईमेल आईडी को यहाँ पे फिल करना है, ठीक है, उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर फिल करना है और यहाँ पर आपको एक नया पासवर्ड क्रिएट करना है। ध्यान रखिएगा पासवर्ड आपका हाई भी होना चाहिए। इसमें पासवर्ड फिल करने के बाद दोबारा आपको इसमें पासवर्ड फिल करना है, इसी पासवर्ड को दोबारा इसमें फिल करना है। इसके बाद अपने राज्य यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा, जैसे कि यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो बहुत सारे राज्य आपको देखने को मिलेगा, गोवा, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, यहाँ पर केरला, जो कि अदर अदर राज्य है। तो जो भी आपका राज्य होगा यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं उत्तर प्रदेश से रहता हूँ तो यहाँ पर मैं उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिस भी डिस्ट्रिक्ट के आप रहने वाले हैं। वैसे मैं यहाँ पर छोड़ देता हूँ। यहाँ पर देखिए जो भी आप डिस्ट्रिक्ट होंगे यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने का है कि how did you come to know about mela, क्या मतलब कि आप इस मेला के बारे में पहले से जानते हैं, आपको जानकारी है, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का नज़र आ जाएगा, जो कि आप किसके द्वारा यहाँ पर जानना पसंद करते हैं। तो डिजिटी आप ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर जो कैप्चर कोड आपको देखने को मिल जाता है साथियों, जो कि यहाँ पर कैप्चा लिखा गया है, तो आगे यहाँ पर देखिए यहाँ पर चित्र में लिखा गया, तो इसी कैप्चा में जो लिखा गया आपको इसमें फिल करना है और फिल करने के बाद आपको सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे तो आपके मोबाइल पर या जो भी आपने ईमेल आईडी फिल किया उस पर आपको एक ओटीपी जाएगा और उसी ओटीपी को आपको क्या कर देना है, उसी ओटीपी को साथियों आपको सबमिट कर देना है और यहाँ पर आपका जो registration है वो हो जाएगा। तो आसानी से आप registration कंप्लीट कर पाएंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं कि यदि आपको जानकारी नहीं है कि अप्रेंटिसशिप मेला कहाँ पर आयोजित हो रहा है, कैसे आप पता कर पाएंगे, तो आपको दोबारा क्या करना है, यहाँ पर आपको थ्री वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे साथियों तो आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा, आपको होम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। होम ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो नीचे आप आ जाइए स्क्रॉल करते हुए, तो यहाँ पर आप जैसे स्क्रॉल करते हुए आ जाएंगे तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है। सबसे पहले तो आप यहाँ पर डालिए, जब आप registration कर लेंगे, ठीक है, तो आपको क्या करना है, इस पर आप क्लिक कीजिएगा, आपको पूरी प्रक्रिया यहाँ पर दिया गया, मैं आपको पूरा प्रोसेस इसका नहीं दिखा पाया। तो आप देखिए जैसे आप registration करेंगे और ईमेल आईडी फिल करेंगे तो देखिए आपके ईमेल आईडी पर यहाँ पर सब कुछ फिल करने के बाद एक आपके पास मैसेज जाएगा, तो आपको दोबारा यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा। जो आपने ईमेल आईडी और पासवर्ड चूज किया है आपको क्या करना है, उस पर यहाँ पर लॉगिन, यहाँ पर जो यहाँ पर लिखा गया है लॉगिन पर आपको करके लॉगिन कर देना है। लॉगिन पे क्लिक करना है और तीन ऑप्शन आपको दिखने को, तो सबसे पहले वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद साथियों आपको क्या करना है, इस तरह आपको आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर लॉगिन करेंगे तो आपसे मांगा जाएगा कि इंटर ईमेल या मोबाइल नंबर, तो ईमेल आईडी आप फिल कीजिएगा या मोबाइल नंबर फिल करेंगे तो जो आपने पासवर्ड अभी फिल किया है वो पासवर्ड आपको फिल करना पड़ेगा। तो पासवर्ड आप फिल कर दीजिएगा और जैसे आप यहाँ पर फिल करके साइन इन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से अपना यहाँ पर चेक कर पाएंगे कि कहाँ पर यहाँ पर अप्रेंटिसशिप मेला लगने वाला है, या एक और तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप चेक कर पाएंगे कि अप्रेंटिसशिप मेला कहाँ पर आयोजित हो रहा है। तो आपको करना क्या है, दोबारा आपको आ जाना है इसकी वेबसाइट पे और यहाँ पर दिख रहा है आपको click here to nearest centre location. तो आपको देखिए आप जिस भी प्रदेश के रहने वाले हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर प्रदेश है, दिल्ली है, राजस्थान है, गुजरात है, पंजाब है। तो जैसे आप जिस राज्य के अंतर्गत आते हैं, जिस राज्य में आप रहने वाले उस पर क्लिक कीजिएगा। जैसे कि मैं उत्तर प्रदेश पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर उत्तर प्रदेश पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर अपना जो जिला है सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर बलिया पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो जैसे हम बलिया पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर जो अप्रेंटिसशिप मेला है उसका सेंटर यहाँ पर दिखाया जा रहा है, जो कि गवर्नमेंट आईटीआई जो बलिया है वहाँ पर आपका आयोजित हो रहा है। तो आप वहाँ पे जा सकते हैं। और यहाँ पर वहाँ पे जो कॉलेज है वहाँ पर इनका जो ईमेल आईडी है और जो यहाँ पर मोबाइल नंबर है वो भी आपको देखने को मिल जाता है। तो आप आसानी से कांटेक्ट कर सकते हैं और जो भी आपको जानकारी चाहिए यहाँ से आप ले भी सकते हैं। और कंपनी की यदि नाम की बात करें कैसे चेक कर पाएंगे तो नीचे भी आप देख सकते हैं कंपनी का नाम यहाँ पर जो है वो आपका दिखाया गया है और कित, किस ट्रेड के लिए कितनी यहाँ पर वैकेंसी खाली है ये भी जानकारी दे। तो इलेक्ट्रीशियन के लिए इसमें खाली है जो कि 10 सीट है। आगे यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो जो भी आगे यहाँ पर सीट है उसके अंतर्गत आपको जानकारी देखने को मिल जाती है। तो I hope आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।